हेलो फ्रेंड्स, Kha Pee Lo kitchen में मैं Bharti Bhawsar आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम Aaloo chips की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। आपने मेरे पिछली वीडियो को भी काफ़ी पसंद किया था, जो कि आलू के पापड़ की थी। और ये मैंने Aaloo chips बनाए हैं, एक नए तरीके से बनाए हैं, तो आप देख सकते हैं। मैंने इसका लाइव भी तलकर भी दिखा दिए हैं, बिल्कुल सफ़ेद बने हैं हमारे चिप्स भी, और ये नई ट्रिक से बनाए हुए हैं। तो अभी तक आपने मेरी रेसिपी को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये देखिए, मैं बहुत बढ़िया तरीके से आपको ये Aaloo chips बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाते हैं Aaloo chips. तो इसके लिए मैंने करीब दो किलो के करीब ये आलू लिए हैं, दो से डेढ़ किलो के करीब हैं आलू। अब मैं इसको छील लूँगी। मैं बहुत ही नई ट्रिक से ये Aalu ke chips बना रही हूँ, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर देखते जाइएगा। अब मैं ये आलू छील लिए हैं सारे, इसको हमने पानी में डाल लिया है। ये देखिए, पानी में डालने के बाद हमने इसको दूसरे पानी में और डाल दिया है। ये गंदा पानी था तो इसको हमको साफ़ एक और अच्छे पानी में डाल देते हैं। ये देखिए, मैंने सारे आलू को अच्छे पानी में डाल लिए हैं। अभी चिप्स का मौसम भी है चिप्स बनाने का। अब मैं गैस पे ये ऑन कर देती हूँ और इसको एक उबाली लेनी है हमको, ज़्यादा उबालना नहीं है। और ये हम नमक डाल देते हैं। आप यदि नमक नहीं डालना चाहते तो मत भी डालिए, इसको स्किप कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा मैंने फिटकरी डाल दी है, जिससे ये इसका साफ़ बनते हैं, अच्छे बन जाते हैं चिप्स और सॉफ्ट भी बनते हैं। ये एक उबाली के बाद हमको इसकी एक ही उबाली लेना है बस, और इसके बाद हमको ढक देना है। हमने चाकू देख लिया है गड़ाकर, तो ये सॉफ्ट हो गए हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है, सिर्फ आपको एक उबाली लेना है और गैस को ऑफ कर देना है। ये इसकी मेन मेथड है। और अब हमने गैस को बंद कर दिया है और दो मिनट के लिए हम ढक देते हैं और वापस निकाल लेंगे। अब ठंडे पानी में डाल देंगे। ये सारे आलू देखिए, आश्चर्य सा लग रहा है, ये एक उबाली में ही पूरे आलू अच्छे से हो गए। हमको ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का हमको ध्यान रखना है। ज़्यादा उबलने से आलू चिपचिपे हो जाते हैं। और ये मैंने आलू निकाल लिए। अब हम इसमें ठंडा पानी डाल देंगे और ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। और ये नई ट्रिक से बना रहे हैं तो ये बहुत सॉफ्ट भी बनते हैं, बहुत क्रंची भी रहते हैं और बहुत सॉफ्ट भी रहते हैं। और अब हम इसको ठंडे पानी में हमने निकाल लिया है। और अब मैं आपको बताती जा रही हूँ कि ये मैं दूसरा पानी में चिप्स की मश जो चिप्स बनाते हैं उसकी मशीन ली है और ये मैं चिप्स बस अब डालती जाऊँगी। आप देखते जाइए, ये मैं चिप्स डालती जा रही हूँ।
आप कोई भी कपड़े के ऊपर डाल सकते हैं, पॉलीथिन पे डाल सकते हैं, लेकिन कपड़े के ऊपर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो अब ये सूखने के बाद कुछ इस तरह से दिखेंगे, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके चिप्स कैसे बने। Thank you.